2024 की हम बात करते हैं तो 2024 के स्वामी 8 हैं, अंक इसका 8 है। हम बात करते हैं BJP, BJP जिसका जो स्थापना दिवस है 6 अप्रैल 1980 है, यानी 6 4 10 और 1980 का 9, 9 1 10, एक स्वामी अंक आता है। और 2024 का योग जो आता है वह 8 आता है, 8 और 1 शनि और सूर्य का है। यहाँ सूर्य राजा होते हैं। कांग्रेस पार्टी की बात करते हैं 28 दिसंबर 1885, आठ पाँच तेरह एक चौदह पाँच आता है और पाँच से तीन आठ और एक नौ, टोटल अंक 9 आता है, जिसका स्वामी ग्रह मंगल हैं और मंगल ग्रहों के सेनापति हैं। अगर हम बात करते हैं 6 अप्रैल का, 6 अंक जिसका स्वामी शुक्र हैं और 2024 का योग जो आता है वह 8 अंक आता है, जिसका स्वामी शनि है। शनि और शुक्र आपस में अति मित्र हैं। हम फिर से कह सकते हैं, चूंकि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी का जन्म दिवस है 17 सितंबर 1950, जिसका अगर हम अंक की गणना करते हैं तो 17 का योग 8 आता है, सितंबर 9 का योग 9, 8 9 17 8 आता है। 1950 का 5 और 1 6, 6 और 8 टोटल अंक 14 आता है, जिसको स्वामी ग्रह बुध हैं। अब हम बात करते हैं 2024 में जो चुनाव होना है, चूंकि नरेंद्र modi जी का जन्म तिथि 17 सितंबर को है, जिसका स्वामी ग्रह 17 का शनि है और स्वयं शनि का वर्ष है, इसलिए हम कह सकते हैं। और Rahul Gandhi जी जो प्रमुख विपक्षी की भूमिका में भी हैं, इनका जन्म 19 जून 1970 है। सात आ, सात और एक आठ आता है, आठ से चौदह आता है, चौदह एक पंद्रह आता है, जिसका Rahul Gandhi जी का टोटल अंक योग 6 आता है। लेकिन चूंकि 19 तारीख का स्वामी शनि है, वर्ष दो हज़ार उन्नीस तारीख जिसके स्वामी ग्रह सूर्य हैं, वर्ष 2024 का योग जो आता है वह 8 अंक आता है। अंकों के खेल में अगर हम ज्योतिषीय गणना करें तो साल 2024 में एक बार फिर से नरेंद्र modi जी प्रधानमंत्री बनेंगे और यह 24 से 29 तक के लिए प्रधानमंत्री रहेंगे। भारतीय जनता पार्टी और उसके अलायंस 325 प्लस और कांग्रेस पार्टी और उसका सारा अलायंस जो है वह 125 प्लस और बाकी जो है अदर आएंगे। अगर हम बात करते हैं 2024 के चुनाव में तो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका जो विपक्षियों में है वह कांग्रेस पार्टी की होगी, लेकिन फूट, आपस में फूट होने के कारण उनकी शक्ति सत्ता को प्राप्त नहीं कर पाएगी और भारतीय जनता पार्टी में एक साथ एकजुटता के कारण फिर से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी और निश्चित तौर पर नरेंद्र modi जी एक बार फिर से 2024 में प्रधानमंत्री बनेंगे। यह मेरा अंक ज्योतिषीय आकलन है और निश्चित तौर पर यह अंक ज्योतिषीय आकलन पूर्ण होगा।